कपिल केवली कौशामभी के रहने वाले लेकिन विद्या प्राप्ती के लिए श्रावस्ती गए वहाँ एक कर्ण्या से प्रिती हो गई एक बार उनकी प्रियतमा ने थोड़े पैसे मांगे लेकिन गरीब होने के कारण कपिल नहीं दे पाए तब प्रियतमा ने एक रास्ता बताते हुए का कि इस नगरी के राजा को सुबह सबसे पहले जो आशिरवाद देता है उसी राजा दो सुना मौर देता है कपिल केवली आदी रात को ही घर से निकल पड़े मन मैं यही सोचती कि सुबह उनसे पहले कोई और पहुच कर राजा को आशिरवाद न दे दे लेकिन आदी रात को गोमती हुए कपिल को राज सेनिकों ने छोर समझ कर पकड़ लिया सुबह राज दर्बार में पेश किया गया राजा द्वारा पूछे जाने पर कपिल ने पूरी घटना बता दी तब राजा ने कहां कहो तुम्हें अभेदान है क्या चाहिए जो मांगोगे आज वो मिलेगा कपिल ने कहां राजन मुझे थोड़ा समय देजिए मैं आपको सोच कर बोलता हूँ राजा से अनुमती लेकर कपिल बाहर आकर उद्ध्यान में बैठे वो सोचने लगे क्या मांगोग विचारों के श्रंकला आगे बढ़ी दू सुना महर अजार सुना महर लाग करोड सुना महर कुछ गां या फिर आदा राज्ये ही मांग लो विचार आगे बढ़ते रहे ल क्यों न राजा से पूरा राज्ये ही मांग लो न ताकि पूरी जिंदगी कुछ कमाने की चिंता न रहे कुछ मांगने की चिंता न रहे बस तब ही वो पल आया जब उनके श्रंकला को उनके विचारों की श्रंकला को जटका लगा अरे रे रे मैं आया ता सिर्फ दो सोना मोहर मांगने लेकिन लोब के इस जाल ने मुझसे कैसे कैसे विचार करा दिये राजा तो सब कुछ देने को तयार बैटा है लेकिन मैं कैसा पापी जो राजा से ही पूरा उनका राज्य हड़पने को तयार बैटा हूँ दिक्कार है मुझ पर, दिक्कार है मेरे विचारों पर, दिक्कार है ऐसे लालच पर बस वैराज्य प्रकट हो गया कपिल ने उस पल ना सिर्फ लोबुक त्यागा बलकि पूरा संसार त्याग करके मुनी वेश धारन करके आगे की रहा पर चल दिये अब मन में कोई लालच नहीं था, सिरफ एक सोच थी अबसे मुझे कुछ नहीं चाहिए, क्योंकि इच्चाओ का तो कोई अंत नहीं है वो तो आकाश की तरह अनन थे अब ऐसी साधना करनी है कि कोई इच्चा बाकी न रहे कोई इच्चा बाकी न रहे कपिल सब कुछ त्याग करके आगे की रहा पर निकल पड़े घोर तब किया केवल ज्यान को फ्रिकट किया वह कपिल केवलई के नाम से प्रसिद्ध हुए आज इस खटना का एकी संदे से कि यदि हम अपने जीवन में बदलाव लाना चाहते हैं तो बदलाव के लिए विचारों के एक पल भी बहुत काफी है